ये है गाइस 2023 की all new TVS Ntorq 125 XT OBD2 E20 का Neon Colour. सो आज मैं इसका फुल्ली डिटेल्स में रिव्यू करने वाला हूँ। सो आज हम बात करेंगे इसके न्यू अपडेट्स एंड फीचर्स के बारे में, साथ ही में प्राइस बढ़ने के बाद अब इसकी ओवरऑल ऑन रोड प्राइस क्या है, माइलेज कितना देती है, टॉप स्पीड कितनी है, सारी जानकारी दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल्स में देने वाला हूँ। Before we start this review special thanks to Shelar TVS. अगर आपको टीवीएस का कोई भी प्रोडक्ट देखना है तो शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। So we can start this review. So start करते हैं वॉक अराउंड से। एक बार आप इसका साइड लुक चेकआउट कर लो। तो कुछ इस टाइप के इसका साइड लुक है। कलर की बात की जाए तो ये इसका Neon कलर है। स्टार्ट करते हैं फ्रंट से। तो फ्रंट में आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग मिलती है। साइड में स्मार्ट एक्स कनेक्ट की ब्रांडिंग है जो कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है। बाकी साइड में यहाँ पर आपको मैट पर्पल कलर की फिनिशिंग मिलती है। साइड में इंडिया का फ्लैग है जो कि यार बहुत ही अच्छी बात है। इंडिकेटर्स की बात की जाए तो साइड में यहाँ पर आपको हेलोजन इंडिकेटर्स का सेटअप मिलता है। मिरर्स की बात की जाए तो मैट ब्लैक कलर के साथ इसके मिरर्स है जो कि इसको काफी ज्यादा स्पोर्टी लुक देते हैं। स्टार्ट करते हैं फ्रंट से। तो बीच में टीवीएस की ब्रांडिंग है जो कि क्रोम फिनिशिंग के साथ आती है। बाकी बीच में हमारी लगेगी नंबर प्लेट। बीच वाला पार्ट आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग के साथ मिलता है। साइड ग्राफिक्स की बात की जाए तो साइड में यहाँ पर आपको Ntorq के ग्राफिक्स मिलते हैं जो कि Neon एंड सिल्वर कलर के साथ आते हैं। यहाँ पर आप इसका लुक देख लो। साइड में भी उसी टाइप के इसके ग्राफिक्स है जो कि इसको काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लुक देते हैं। स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। फ्रंट में टी शेप एलईडी डीआरएल्स का सेटअप मिलता है तो कुछ इस टाइप से जो है ऑन होते हैं। हेडलाइट की बात की जाए तो फ्रंट में आपको स्प्लिट एलईडी हेडलाइट का सेटअप मिलता है। नाइट के अंदर इसकी विजिबिलिटी दोस्तों आपको बहुत ही अच्छी मिलेगी। ड्यूअल टोन कलर के साथ इसका मडगार्ड है जो कि आपको फुल्ली फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। मडगार्ड का लुक एक बार आप देख लो। सस्पेंशन की बात की जाए तो फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक सस्पेंशन का सेटअप मिलता है। खराब रास्तों के ऊपर आपको काफी अच्छा कंफर्ट देने वाले। ब्रेकिंग की बात की जाए तो फ्रंट में आपको 220 mm का डिस्क सेटअप मिलता है। बाकी साइड में इसके कैलिपर से फ्रंट में 100 बाई एटीन ट्वेल्व के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं जो कि 12 इंच ब्लैक कलर के एलॉय व्हील सेटअप के साथ आते हैं। एक बार आप इसके एलॉय व्हील सेटअप का लुक चेकआउट कर लो। तो कुछ इस टाइप की इसका लुक है। साइड में टीवीएस इंटेलिगो की ब्रांडिंग है। हैंडलिंग की बात की जाए तो सिंपल सी इसकी हैंडलिंग है। बार एंड सैपर में मैट ग्रे कलर के साथ मिलते हैं। बाकी ये इसकी ग्रिप, आगे में इसका ब्रेक लीवर है एंड ये इसका पार्किंग ब्रेक है। यहाँ पर कार्बन फाइबर टच की फिनिशिंग है। बाकी ये इसका low beam high beam and passing switch, नीचे में turn indicator switch and horn switch. बीच में आपको एक्सटी की ब्रांडिंग मिलती है। बाकी यहाँ पर लिखा है कि सेल्फ स्टार्ट को लॉन्ग प्रेस करने के बाद वॉइस कमांड जो है वो ऑन हो जाएगा। इसके अंदर आपको डिजिटल मीटर कंसोल का सेटअप मिलता है। बाकी ये इसके मोड एंड सेट के बटन्स, ऊपर में Ntorq की ब्रांडिंग है। ये इसका ऑटो स्टार्ट स्टॉप बटन है। बाकी नीचे में hazard indicator switch and self start switch है। एक बार आप इसके हजार्ड इंडिकेटर्स का लुक चेकआउट कर लो। तो सेफ्टी के लिए ये फीचर बहुत ही अच्छी बात है। रियर साइड का लुक भी एक बार आप देख लो।
अभी हम बात करते हैं इसके की के बारे में। तो की के ऊपर टीवीएस की ब्रांडिंग है, बाकी पीछे में टीवीएस का लोगो है। तो सिंपल सी इसकी की है, बाकी ये है इसका की पॉइंट। कुछ इस टाइप से इसका डिजिटल डिस्प्ले जो है वो ऑन होता है। इंडिकेशंस की बात की जाए तो यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर की लाइट मिलती है, बाकी नीचे में एरर इंडिकेटर, साइड स्टैंड की इंडिकेशन, बाकी इको एंड पावर मोड की लाइट है। दूसरे साइड में उसी टाइप की टर्न इंडिकेटर की लाइट, हाई बीम पासिंग की light, idle start stop indicator, low fuel indicator and check engine की लाइट है। मीटर कंसोल ऑन होने के बाद कुछ इस टाइप का इसका वेलकम मैसेज आता है। अभी हम बात करते हैं इसके इंफॉर्मेशन के बारे में। बीच में इसका स्पीडोमीटर, साइड में इसका डिजिटल फ्यूल गेज है, बाकी यहाँ पर इसका ओडोमीटर, साइड में हेलमेट वियरिंग की इंडिकेशन है, नीचे में इसका trip F and trip meter है। फीचर्स की बात की जाए तो साइड में इसका इको एंड पावर मोड का इंडिकेटर है, नीचे में इसका time clock and date and month है, यहाँ पर आप इसको सेट कर सकते हैं। और भी फीचर्स की बात की जाए तो मोड के बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको स्पोर्ट मोड मिलता है, बाकी battery voltage, ride stat last lap, street mode, कुछ इस टाइप के इसके फीचर्स है। साथ ही में जीरो टू सिक्सटी ये कितने मिनट के अंदर जाती है यहाँ से आप ये देख सकते हैं। और भी इंडिकेशन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको low battery indicator, service due reminder, कुछ इस टाइप के इसके इंडिकेशन मिलते हैं। और भी फीचर्स की अगर हम बात करें तो मोड के बटन को लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है, यहाँ से आप अपने डिवाइस को पेयर कर सकते हैं। साथ ही में यहाँ पर आप टाइम को सेट कर सकते हैं एंड डेट एंड मंथ को भी सेट कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख लो। अच्छी बात यह है कि यहाँ से आप इसके डिस्प्ले के ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो ये फीचर मुझे बहुत ही अच्छा लगा। इसको कम ज़्यादा करने के लिए आपको बस सेट बटन को प्रेस करना है, तो वैसे ही ये कम ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ पर आप देख लो। सीट की बात की जाए तो इसके अंदर आपको सिंगल सीट मिलती है, जो कि यार इसकी कुशनिंग जो है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। सेवन सेवेंटी एम एम इसकी सीट हाइट है। सीट के आगे आपको कार्बन फाइबर टच की फिनिशिंग मिलती है, तो ड्यूअल टोन कलर के साथ इसकी सीट है। सीट के साइड में Ntorq की बैजिंग है, तो यहाँ पर भी आपको कार्बन फाइबर टच की फिनिशिंग मिलती है। सीट का साइड लुक एक बार आप देख लो। स्टार्ट करते हैं रियर से, तो रियर में इसके स्प्लिट टाइप ग्रैब हैंडल से इसकी भी क्वालिटी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। सबसे पहले अपडेट की बात की जाए तो फ्यूल कैप के ऊपर ई ट्वेंटी सपोर्ट की बैजिंग है। अभी से ये twenty percent ethanol and eighty percent petrol से चलेगी। ये भी पार्ट आपको फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। रियर लुक की बात की जाए तो कुछ स्टाफ के इसका रियर लुक है। स्टार्ट करते हैं रियर से, तो रियर में आपको स्प्लिट एलईडी टेललाइट का सेटअप मिलता है, जो कि टी शेप है। बाकी साइड में इसके एयर वेंट्स है, साइड में उसी टाइप के इसके इंडिकेटर से जो कि हेलोजन है। बीच में टीवीएस की ब्रांडिंग है। हेलोजन बल्ब के साथ इसका नंबर प्लेट रिफ्लेक्टर है। सेफ्टी के लिए बीच में इसका रिफ्लेक्टर है। बाकी बीच में हमारी लगेगी नंबर प्लेट, यहाँ पर आप देख लो। फाइबर बॉडी के साथ इसके रियर का मड फ्लैपर है। स्टार्ट करते हैं इसके साइड लुक से, तो कुछ स्टाफ के इसका साइड लुक है। तो स्टार्ट करते हैं इसके साइड लुक से, तो साइड में 125 के ग्राफिक्स है, जो कि आपको ट्रिपल टोन कलर के साथ मिलते हैं। यहाँ पर टीवीएस रेसिंग की ब्रांडिंग है। बाकी ये वाला पार्ट आपको कार्बन फाइबर टच फिनिशिंग के साथ मिलता है। नीचे में इसका single stand and double stand है, जो कि आपको side stand engine cut off sensor के साथ मिलता है। यहाँ पर मैट ब्लैक कलर की फिनिशिंग है। बाकी बीच में इसका हुक है। यहाँ पर आप अपना सामान वगैरह लटका सकते हैं। और साइड में इसका की पॉइंट है। ये वाला पार्ट आपको फाइबर बॉडी के साथ मिलता है। सिटिंग पोजीशन की बात की जाए तो आराम से आप अपना पैर वगैरह रख सकते हैं, कोई भी आपको तकलीफ नहीं आने वाली। नीचे में इसका मैट है, जिसके ऊपर आपको Ntorq 125 की ब्रांडिंग मिलती है। बाकी यहाँ पर भी इसका एक्स्ट्रा हुक है। साइड ग्राफिक्स की बात की जाए तो काफी ज्यादा अट्रैक्टिव इसके साइड ग्राफिक्स है। साइड में Ntorq 125 XT की ब्रांडिंग है। बाकी यहाँ से आप इसके फ्यूल टैंक एंड सीट को ओपन कर सकते हैं। इसके ऊपर भी कार्बन फाइबर टच की फिनिशिंग है। स्टार्ट करते हैं इसके साइड लुक से। तो ये है इसके adjustable pillion foot rest and side में इसका लेडी फुटरेस्ट है। ये भी आपको मेटल बॉडी के साथ मिलता है। इंजन के ऊपर टीवीएस की ब्रांडिंग है। रियर में आपको toggle link gas pillar hydraulic damper suspension का सेटअप मिलता है। खराब रास्तों के ऊपर आपको काफी अच्छा कंफर्ट देने वाले हैं। ये है इसका मड फ्लैपर। टायर साइज की बात की जाए तो रियर में आपको 110 बाई 18 12 के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि 12 इंच ब्लैक कलर के एलॉय व्हील सेटअप के साथ आते हैं। इसके ऊपर Neon कलर के ग्राफिक्स है। रियर टायर की विड्थ की बात की जाए तो काफी अच्छी इसकी ग्रिप एंड विड्थ है। अपोजिट साइड की लुक की बात की जाए तो अपोजिट साइड से इसका सेम लुक है। साइड में उसी टाइप के इसके ग्राफिक्स है एंड उसी टाइप के 125 सीसी के स्टिकर से एंड नीचे में उसी टाइप की टीवीएस रेसिंग की ब्रांडिंग है। एंड यहाँ पर आपको Ntorq 125 XT की ब्रांडिंग मिलती है। एंड ये है इसके एडजस्टेबल पिलियन फुटरेस्ट। दूसरे अपडेट की बात की जाए तो अभी आपको इसके अंदर B S six phase two यानी O B D two E twenty F engine मिलता है। इसके अंदर आपको 124.8 सीसी का single cylinder four stroke air cooled spark ignition OBD two E twenty F engine मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करता है 9.38 पीएस की पावर और 10.5 एनएम तक का टॉर्क। मेटल बॉडी के साथ इसका एग्जॉस्ट है। एग्जॉस्ट का लुक एक बार आप चेकआउट कर लो। रियर में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिलता है, जो कि सिंक्रोनाइज ब्रेकिंग सिस्टम के साथ आता है। सेफ्टी के लिए साइड में इसके रिफ्लेक्टर से। फ्यूल कैप को ओपन करने के लिए आपको लेफ्ट साइड में मोड लेना है। फ्यूल टैंक की बात की जाए तो इसके अंदर आपको 5.8 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलता है। राइट साइड को मोड़ लेने के बाद इसका सीट जो है वो ओपन हो जाएगा। अभी हम बात करते हैं इसके अंडर सीट स्टोरेज के बारे में। स्टोरेज की बात की जाए तो इसके अंदर आपको 22 लीटर्स का स्टोरेज मिलता है। यहाँ पर आपको USB charging port and OBD2 का स्कैनर मिलता है। तो काफ़ी अच्छा खासा इसके अंदर स्टोरेज है। इसके अंदर आपको फर्स्ट एड किट मिलता है एंड इसके टूल से। यहाँ से आप अपना स्मार्टफोन वगैरह आराम से चार्ज कर सकते हैं। इसके सारे अपडेट्स इस वीडियो के अंदर मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किए। माइलेज की बात की जाए तो ये आपको 40 से लेकर 42 के एम पी एल तक का माइलेज देगी। टॉप स्पीड की बात की जाए तो ये आपको 95 के एम पी एच की टॉप स्पीड देगी। इसके बेसिक बॉडी डायमेंशन एक बार आप डिस्प्ले के ऊपर देख लो।
वन लैख सेवन थाउजेंड इसकी एक शोरूम प्राइस है and one lakh thirty one thousand इसकी ऑन रोड प्राइस है। अभी जो आप इसका एग्जॉस्ट नोट सुन लो।